हेलो सुदेंट्स वेलकम तुद आफीशियल यूट्यूब चेनल आफ ओरिजिन कोचिंग आज हम पढ़ेंगे 12th क्लास फिजिक्स इंग्लिश मीडियम का अल्टरनेटिंग करेंट का इससे पहले आपने हमारा फस्ट पार्ट का वीडियो देखा होगा वो आपने प्रिपेर किया होगा अब हम उस वागे पार्ट टू में कंटिनिवस करते हैं लास्ट टाइम हमने रूट मीन स्क्वेर वेल्यू यदि आपने हमारा फस्ट वीडियो और circuit alternating current में बहुत ज़्यादे important होता है तो one by one हम एक एक circuit को पढ़ते जाते हैं आप ध्यान रखेंगे कि हर circuit ness circuit को support करता है और उसी के according एक दूसरे से वो connected होता है तो सबसे पहले मैं कुछ आपको basics बता दूँ इसके कि circuit जब अपन पढ़ेंगे तो कितने circuit पढ़ेंगे और कौन कौन से circuit पढ़ेंगे एक introduction बता दूँ तो circuit हम alternating current के जो circuit बनाते हैं वो three device, three instrument से हमारा मिल के बनता है या three parts से मिल के बनता है जिसमें सबसे पहले हैं हम use करते है resistance यूज करते हैं जिसको हम आपको पता है represent करते हैं इस तरह से R यह resistance है second capacitor capacitor जिसको हम represent करते हैं two parallel lines and represented by C, C-far capacitor and third is impedent induction coil induction coil या inductance और यह हम represent करते हैं L से तो यह three हमारे पास device है कहा सकते हैं या wire है resistance यह resistance है capacitor capacitor और induction coil जिसको हम एज से प्रेजन करते हैं इनको लेके हम circuit बनाते हैं तो electricity में alternating current पर work करने वाले जितने भी device बनाया जाते हैं सब में यह तीन ही use होते हैं और इस तरह से इन तीनों को मिला के जो circuit हम बनाते हैं उसका मैं यहाँ पर आपको नाम लिख देता हूँ तो इस तरह से circuit यहाँ मैं लिख देता हैं इसको circuit के नाम इसको जो circuits बनते हैं उसमें first इनको single लेके जिस order पर मैं पढ़ाऊंगा मैं easy से difficult करूँगा इसलिए अपने order पर उसके नाम को लिख रहाँ सबसे पहले हम पढ़ेंगे R circuit R circuit इसके बाद हम पढ़ेंगे single circuit R फिर हम C पढ़ेंगे और third number में हम पढ़ेंगे L circuit तो यह हमारे single circuit हो जाएंगे इसके बाद फिर double double circuit में हम दोदो को combine करते जाएंगे तो सबसे पढ़ेंगे अपन CR circuit fifth number में पढ़ेंगे LR circuit six number में पढ़ेंगे LC circuit और seventh number में हम पढ़ेंगे तीनों को मिलाके LCR circuit यह seven circuit का हमको study करना है single circuit में R circuit, C circuit, L circuit फिर double दोदो को लेके circuit बनाते हैं capacitor और resistance को लेके फिर induction coil और resistance को लेके यह और इसके तीनों को लेके यह seven circuit हम पढ़ेंगे अब यहाँ पर हम इसमें calculate क्या करेंगे मतलब इसके basic fundamental में आपको पहले पढ़ा दूँ फिर one by one अपन के आपको circuit को study करेंगे तो इसमें हम निकालेंगे resistance इसमें जो calculation करेंगे उसमें क्या का calculation करेंगे हम requirement के हिसाब से या तो resistance निकालेंगे या तो reactance या तो reactance either impedance ये resistance, reactance and impedance तो what is resistance and reactance and impedance हम पहले आप question कर देंगे है क्या actual में ये तीनो resistance ही है resistance क्या आप ये समझ सकते हैं resistance के तीन अलग-अलग नाम है कहीं पर हम उसको resistance या ये ohmic resistance है ohm-slah के कार्डिंग जो resistance मिला वो ohmic resistance है ये भी resistance, safe resistance लेकिन कब, जब only किसी circuit में only R use किया गया हो मतलब ऐसा circuit जिसमें ये resistance only use किया गया हो उसके resistance हम क्या कहेंगे resistance ही कहेंगे लेकिन कोई ऐसा circuit जिस circuit में क्या हो L, R, C use किया गया L, R, C मतलब या तो induction coil use किया गया हो यह या तो यह use किया गया हो तब हम उसका resistance का देखे, capacitor का भी अपना एक resistance होगा induction coil का भी अपना एक resistance होगा, तो इनके resistance को हम क्या कहेंगे इनके resistance को हम reactance कहेंगे और इसको हम represent करेंगे x, l, r x, c से यह इसको represent करने का symbol है यह आप ध्यान रखना, XL किसका reactance होगा, XL is the reactance of induction coil and XC is the reactance of capacitor and impedance, what is impedance, impedance is 2R more, 2R more, जब हम दो या उससे अधिक, यह जो मैंने LX से लिखा हुआ है यह जो force circuit में लिखा है, इसका जो resistance होगा, उसके resistance को हम resistance नहीं कहेंगे उसके resistance को हम क्या कहेंगे, impedance कहेंगे, that means resistance, reactance and impedance are resistance in different different cases if only resistance used, then it is called resistance, if LRC is used, then it is called reactance, if any 2 or more than 2 are used, then its resistance is called impedance and represented by Z, इसको हम Z से represent करते हैं, तो यह आप ध्यान रखना, यह इसका basic fundamental है तो पहले हम calculation में तीनों में से कोई एक करेंगे, और उसके बाद हम calculate करेंगे phase यह phase क्या होता है, देखें, यह phase difference phase मैं आपको बता चुका हूँ, जो क्या कहलाता है, phase is the factor which determines the direction and position of the current तो यहाँ पर हम निकालेंगे phase difference phase difference, किसके किसके बीचे phase difference, phase difference between current and voltage तो उसके लिए हम क्या करते है, current के voltage से हम potential के phase से या potential के phase से current के phase को minus करते हैं, यह जो मैं आपको भी prepare करा रहा हूँ, यह क्या prepare करा रहा हूँ circuit जो पढ़ाऊँगा, उसका basic बता रहा हूँ है आपको, देखिए, तो suppose हमारे पास current I equal to I naught sine omega t plus phi, यह current का value है, और यहाँ पर omega t plus phi क्या है, इसका phase है, omega t plus phi is the phase of current and suppose we have potential V equal to V naught sine omega t और अपने पास potential यह है, तो इस condition में जब हम phase difference निकालेंगे, यहाँ पर हम phase difference निकालेंगे, तो phase difference निकालने के लिए क्या करेंगे, हम current के phase से, that means omega t plus phi से हम क्या करेंगे, potential के phase को minus करेंगे, तो क्या मिल जाएगा अपने को phase difference मिल जाएगा, that means यहाँ पर phase difference क्या आ जाएगा, फाई तो face difference को हम फाई से रिप्रेजेंट करते हैं यह आप ध्यान में रखना इस तरह से हम face difference निकालते हैं अब face difference निकालने के बाद face difference निकालने के बाद जो बहुत महत्पूर्ण बात है वो यह है कि हम face difference निकालके किस तरह से potential और current के बीच में graph गरा करते हैं उसको महते है face graph यह face graph को आपको ध्यान से समझना है तो first face graph होता है leading leading graph leading graph में क्या होता है यह इस तरह आपको graph मिलेगा हम x-axis में represent कर देंगे current को यह current को represent कर दिया हम है और y-axis में हम represent कर देंगे potential को यह आप देखिए यह leading graph का graph है यह आपको learner करना है और यहाँ पर यह pi by 2 का angle है that means यह graph क्या कर लाएगा current i is pi by 2 leading with potential मतलब इस तरह के graph में आपको यह बता नहीं यह बता रहा है यह graph कि current जो है potential से pi by 2 lead कर रहा है आगे है या उसको हम ultra ही बोल सकते हैं देखिए chapter में confusion है यह आप चीजों को कई तरीके से पढ़ेंगे आप confused हो जाएंगे जैसे कुछ writer अपने books में लिखे होंगे कि in this case potential is pi by 2 lagging with current वो भी सही है यदि मैं किसी से आगे हूँ तो वो तो बोल सकता है कि मैं इसे पिशे हूँ graph इस तरह से आपको मिलेगा तो हमको x axis में current को ही represent करना है i और y axis में potential को और यहाँ पर आप लिख दीजिए pi by 2 तो यह क्या है pi by 2 lagging graph है clear तो यह leading graph है यह lagging graph है और हम क्या करेंगे हम हमेशा current के face से जैसे मैंने यहाँ पर example में आपको समझाया है current के face से क्या करेंगे अपन potential के face को minus करेंगे और current के face से potential के face को minus करने पर यदि plus pi by 2 मिले तो plus pi by 2 मिले तो आप क्या करेंगे current को leading condition में लेंगे मतलब यहाँ पर जो pi का value है वो हो जाएगा pi equal to plus pi by 2 यह मान के चलना और इस case में आप ध्यान रखना कि pi का value क्या आ सकता है minus pi by 2 आ सकता है लेकिन कब जब हम क्या करेंगे current से potential को minus करेंगे यदि हम potential से current को minus करेंगे तो ultra मिलेगा तो यह basic fundamental सबसे पहले आपको अपने दिमाग में set करना है उसके बाद फिर हमको एक एक करके circuit पढ़ना है clear तो अब हम start करते हैं इसके circuit तो सबसे पहले अपन पढ़ेंगे यहाँ पर जो मैं charge बताया R circuit वैसे आप कहीं सी start कर सकते हैं लेकिन मैं proper way में बता रहा हूँ जिससे आपको समझने में आसानी होगी books में writer अपने अलग sequence पढ़ा सकते है R circuit सबसे easy circuit है और इसमें only register used होता है clear omic register first circuit is R circuit R circuit मैंने बताया कि अब इसमें only R लगा हो तो सबस्पहरा हम इसके एक circuit बना लेंगे बहुत easy circuit होगा इसका देखे ये और ये यहाँ पर हम alternating current का source जिसको हम भी सबसे रिपेजन करते हैं ये सब मैं अपने first video में आपको बता चुका हूँ यदि आप मेंसे किसी ने first video नहीं देखा है तो पहले वो देखे तो समझ में आएगा कभी भी किसी भी series को आपको once start करना है ये है alternating current AC और यहाँ पर हमने current supply किया suppose I और इसका जो potential है terminal का वो VR है इस तरह से हम ये R circuit बना ले बहुत असान है only R use होगा अब इसमें आप एक technique याद रखना कि किसी भी circuit को अपने को बनाना है तो हमको potential से start करके उसके calculation को current तक ले जाना है तो हम लिखते है since we know that V equal to V naught sin omega t ये हम जानते है अब आपको क्या करना है इसको आपको change करके current में convert करना है तो naturally आपको पता है कि क्या हो जाएगा ये यदि दोनों side में मैं R को divide कर दूँ तो V upon R equal to V naught upon R into हो जाएगा sin omega t R divide गया तो that implies अब हम इनको ohms last लिख सकते है I equal to ये हमने suppose कर लिया क्या I naught sin omega t ये relation number first ये relation number second तो current को हमने potential को हमने current में convert कर दिया अब मैं आपको बताया कि face difference निकल ला है यहाँ पर अब हमको निकल ला है face difference तो face difference निकलने के लिए का करेंगे phi तो phi निकलेंगे तो current का face क्या है omega t है तो omega t हो गया ये और potential का face कितना है वह हैगी omega t है तो omega t minus omega t ये cancel out होयेगा और क्या मिल जाएगा जिरो that means in this case the current and potential are in same phase इसमें क्या होते है I and V are in same phase ये बात आप तो भी नहीं भूलना कि इसमें I and V same phase में होते है और इसमें phase graph देखिए ये chapter बहुत technical है आप बहुत technique से prepare करेंगे तो आसान लगेगा अब हम इसको phase graph ड्रा करें तो ये x-axis मैंने बूला था कि x-axis में current को लेते हैं अब हमको potential को लेना है तो potential को क्या करेंगे उसको भी हम same axis में लेंगे क्यों लेंगे क्योंकि दोनों के बीचे phase difference 0 है तो इसका क्या होगा R circuit का phase graph रहेगा clear और ये कहलाएगा peak value of the current which is equal to V naught upon R तो phase difference 5 होगा ये दोनों चीज आपको याद रखना है competitive exam के लिए भी आगे numericals के लिए भी और आगे के circuit को समझने के लिए तो final conclusion is if resistance is used in any circuit then its current is always same phase with its potential they are in same phase and this is the graph of current and potential clear ये हो जाता है R circuit अब देखें इसी circuit को हम किस पकार से change करते जाते हैं देखें ये similar है एक circuit आपको समझ में आने के बाद बाकी circuit भी उसी तरह से बनते जाता है अब हम second number में पढ़ लेते हैं ये लिख दिया मैं C circuit अब आपको क्या करना है resistance को यहां से हटाना है और इसके जाब क्या लगा देना है capacitor लगा देना है आसान है कुछ भी नहीं ये मैं यहां पर capacitor लगा दिया ये आप C लिख दो और V R के जग़े में क्या हो जागा ये वी C हो जागा बस C circuit हो गया अब C circuit में start तो यहीं से होगा हर circuit single circuit यहीं से start होगा अब इसको आपको change करना है current में लेकिन condition क्या है by the help of capacitor अभी हमने क्या किया था resistance को use करके current बनाया था तो कैसे होगा since we know that C equal to Q upon V यह पन जानते हैं कि C equal to क्या होता है Q upon V that means Q equal to C into V directly देता हो हमें Q equal C into V अब यह charge है अब यह C यहां use हुआ और charge current बन जाएगा differentiate करने से that implies इसको हम क्या कर दिये पहले तो हम value put up कर देते हैं इसको small Q लिख देता हैं उसे फार्क नहीं पड़ता है यह होगया Q equal C का value C है अब V का value यहां से लाग के put कर दिये V naught sin omega T clear? now differentiate now differentiate with respect to time both sides अब हम क्या करेंगे इसका दोनों side का T के respect में differentiate कर देंगे तो क्या जाएगा? DQ by DT equal to D by DT of C V naught sin omega T clear? अब अपने को पता है कि differentiation of charge with respect to time the rate of flow of charge देखें आप algebraic language में Q upon T को क्या है? current बोलते हैं लेकिन calculus के language में differentiation of Q with respect to time is called current तो यहाँ पर हम इसको क्या कर सकते हैं? I और यहाँ पर कैसा differentiation होगा? C V naught क्या है? constant है तो C V naught को हमने बाहर लिग दिया और differentiate के कोन होगा? sin omega T तो इसका डिफ्रेंस से समझाएगा omega cos omega T यह difference अगर आपको सब आना चाहिए integration differentiation फिजिस में बहुत जगरत है नहीं बनता तो मैं बार-बार वीडियो में याद दिलाता हूँ आप मेरे basic mathematical tools के वीडियो देखिए ठीक है? मैरा जो basic mathematical tools के वीडियो बनाया है वो concert करिए मैंने calculus complete बहुत अच्छे से वहाँ पर बताया है that implies I equal अब हम क्या करते हैं c, v, naught और omega को एक constant suppose कर लेते हैं अब यह एक बार ऐसे लिख लेता हूँ c, v, naught, omega इसके बाद करेंगे अब इसको cast को अपने को sign में change करना है तो cast को sign में change करने के लिए हम क्या लिख सकते हैं sin pi by 2 plus omega t क्योंकि अपने को trigonometric के formula से पता है कि sin 90 plus theta equal to क्या होता है cast theta तो pi by 2 means 90 degree sin 90 plus theta इस cast theta तो cast को हमने sign में ऐसा convert कर दिया अब ऐसा क्यों किया क्योंकि हमारा जो standard formula होता है current का वो i equal to i naught sin omega t होता है clear अब हम इसको क्या करते है that implies i equal यह जो मैं underline किया इसको हम suppose कर लेते हैं i naught यह i naught हो गया और यह हो जाएगा sin pi by 2 plus omega t this is relation number second and here यहाँ पर लिख देंगे here i naught equal to c v naught into omega clear अब देखिए हमको यह इस फाम में मिल गया और यह हमारा potential इस फाम में है अब हम यहाँ से निकाल सकते हैं क्या face difference therefore face difference तो face difference निकालने के लिए क्या करेंगे अपन phi phi equal to क्या होगा face of the current face of the current is pi by 2 plus omega t and face of the old potential is omega t तो इसमें हम क्या करेंगे minus omega t omega t omega t minus हो कितना होगा pi by 2 जो की positive है इससे हमको क्या पता चलता है इससे पता चलता है कि current जो है वह potential से pi by 2 leading है तो इसके बाद हम बना लेंगे face graph यदि हम इसका graph बनाएं तभी मैंने बताए graph किस तरह से बनेगा इसका graph ऐसा बनेगा यह हो जाएगा i और यह हो जाएगा v यह हो जाएगा v c यहाँ पर potential of capacitor उसको भी फेजर कर देंगे vc current आई तो आई ही रहेगा और यह क्या है leading है देखिए यह pi by 2 leading है that means यहाँ पर हम क्या लिखेंगे thus it is clear that current is pi by 2 leading with potential of the capacitor in this graph यहाँ पर अप लिख लेंगे उसको यह leading होता है और एक graph होता है इसको phasor phasor diagram या phasor graph कहते हैं phasor graph कैसे बनता है उसको इस तरह से बनाते हैं देखिए यह x-axis है और यह y-axis है इस x-axis में के साथ आप इस तरह से omega t का जो phase difference है यह हमने potential को ले लिया v को clear अब current जो होता है वह potential से pi by 2 क्या होता है leading होता है तो यहां से pi by 2 माने यहां से 90 degree का हम graph graph करते हैं यह यहां से 90 degree लेते हैं मतलब potential से हम इसको 90 degree का graph link यह जब potential है v naught यह हम ऐसा x-axis से omega t का angle बनाएगा फिर हम देखेंगे कि current का इसके साथ क्या situation है तो हम यहां पर आपको बता रहे हैं कि current क्या है pi by 2 leading हो से ज़्यादा है तो omega t plus pi by 2 यहां पर देखें क्या आया है omega t plus pi by 2 तो इस omega t में यह pi by 2 एट कर देंगे यह pi by 2 है और यह होगा i naught clear तो इस graph को हम क्या कहेंगे phasor graph कहेंगे देखें circuit में exam में जितना आपको बोलेगा उतना आपको बताना है जितना पूछेगा कभी-कभी phasor graph को पूछेता है कभी नहीं पूछता या कभी one marks का separate question पूछता है तो graph आपको proper तैयर कराएं यह phas graph है और यह क्या है phasor graph है clear अब इसमें हमको निकालना है यह beach का middle portion में erase कर रहा हूँ आप लोगको notes बनाने के लिए दी ज़वरत है वैसे notes तो English medium को notes तो मेरे PDF मैंने description में डाल दिया है वहाँ से अप ले सकते हैं यहाँ से आपको देखना है तो screen start ले सकते हैं अब आप देखे बीच का जो position है उसको erase करके मैं next calculation है इसमें इसका हमको ज़वरत है इसलिए मैं square erase नहीं किया और वो अपने को calculate करना है मैं बोला था कि जिसमें capacitor use हो उसमें क्या calculate होता है reactance अभी fundamental में बताया तो हम use करेंगे reactance reactance के लिए हम यह वाला formula use करेंगे clear तो since अपने को पता है कि I0 equal to हता है C V0 into omega now convert this relation in the form of V0 upon I0 तो हमको I0 पीज़र transfer करना है क्यों है V0 upon I0 equal to 1 upon C omega that implies V0 upon I0 is resistance according to ohm that is represented by XC which is reactance of the capacitor XC is reactance of the capacitor that is its resistance मैंने आपको बताया था कि इसका जो resistance होता है उसको हम क्या कहते है reactance कहते है तो यह formula आपको लड़ न कर क्या रखना है यह रखना है क्योंकि फिर जब मैं triple circuit पढ़ाऊंगा तो यह आपको काम आएगा clear तो हमने क्या किया reactance calculate किया now next circuit is single circuit में कौन सा बज़ गया induction that means L circuit third circuit is L circuit यह तो common हिस्तिय मैं इसको इर्याज नहीं कर रहा हूँ यह हो गया third यहाँ अपको L circuit अब यहाँ पर आपको coil बनाना है किस तरह से round round यह L हो गया इसका potential हो जाएगा VL और starting तो हम यहीं से करेंगे अब हम किस तरह से start करेंगे अब हम start करेंगे L को use करेंगे और L को use करके हमको बनाना है current कैसा है कौँसा फर्मूला यह सबसे important point होता है तो since अपने को पता है E equal to होता है L D I by D T यह आपको पता है L equal to होता है D I by D T E equal to Fahrenheit last हमने इसको पढ़ा है और यहाँ पर यह electromotive force है और उसको हम potential भी लिख सकते हैं तो V उपट भी लिख सकते है L D I by D T अब हम L को इधार transfer कर दे हैं तो that implies यह मिल जाएगा D I by D T equal to V upon A अब इस V के value कहाँ पर लाके put कर देते हैं that implies relation is D I therefore D I by D T equal V upon A तो V के value लिए अपने पास V naught sin omega T upon L now integrate अब हम यहाँ पर क्या करेंगे इसका integration करेंगे दोनों side इसको transfer करने के बाद तो यह हो जाएगा D I equal to V naught upon L sin omega T into D T वहाँ differentiate किया थे यहाँ integrate करेंगे क्यों integrate करेंगे क्योंकि differentiate form में है तो integrate करेंगे तुमें लाएगा integration of D I equal to integration of V naught upon L sin omega T D T that implies integration of D I is I equal V naught upon L is constant बाहर कर दिया उसको और इसका sin omega T का integration हो जाएगा minus cos omega T upon omega sin का differentiation minus होता है और यहाँ omega जो इसका coefficient है नीचे divide हो जाएगा that implies I equal minus को बाहर लिख दिया minus V naught upon L omega into यहाँ पर देखिए यह cos cos omega T को sin में change कर रहा हूँ तो sin यहाँ पर क्या होता है यह lagging condition में होता है इसलिए हम इसको इस फार्मूलो से change कर रहे है pi by 2 minus omega T क्योंकि sin 90 minus theta भी क्या होता है cos theta होता है sin 90 plus theta भी cos theta और sin 90 minus theta भी cos theta clear अब यहाँ पर इस sin को मैं अंदर use कर दूँ तो that implies i equal यह अंदर use कर दूँ इसको sin minus theta is minus sin theta देखे बार-बार मैं आपको बता रहा हूँ कि math के जो student physics के class में हमारे दोनों student पढ़ते है math वाले भी bio वाले भी math वाले तो यह सब बायो की student के दी दिक्कत है तो आप mathematical tools जरूर revise के otherwise बहुत problem होगा आपको आगे और भी problem होगा इसलिए सब काम बंद करके आप मेरे five video mathematical tools के है वहां से या आप किसी फी resources से उसको strong करिए तो minus के यहाँ पर यूस कर दूँगा तो होगा V naught upon L omega into यह क्या होगा sine pi by 2 है वो होगा omega t minus pi by 2 this is relation number second यह second अब इतने को हम suppose कर लेते हैं क्या I naught कितने को हमने suppose किया है यह जो मैंने round कर दिया that means here I naught equal to V naught upon L into omega यह suppose किया है तो यहाँ तक किसको हम calculate करने के बाद जब हमारा formula calculation I sin omega t के फार्म में convert हो जाएगा भी हमारे पास यह होता है तो हम क्या करेंगे face difference निकालेंगे clear therefore face difference therefore face difference pi equal to इसका face क्या है omega t minus pi by 2 और minus face of the potential is omega t यह दोनों किंसर अप्ट होएगा और यह मिलेगा minus pi by 2 यहाँ पर minus का मतलब के वाल lagging से है यदि आप किसी book में पढ़ेंगे तो omega t से इसको minus किया होगा तो आप वो रांग है यह मैंने गलत पढ़ाद यह से confused मत होना difference निकालने के लिए आप free है difference का मतलब होता है कि इन ही दो चीजों में अंतर that means आप current के फैस से voltage को ही minus कर सकते है voltage के फैस से current को ही minus कर सकते है दोनों सही है लेकिन आपको सिर्फ धान यह रखना है कि यह लेगिंग ग्राफ है लेगिंग ग्राफ है और मैं minus इसलिए यूज करता हूँ ताकि student minus there के लर्ट हो जाए कि वो लेगिंग है तो therefore हम क्या करेंगे face graph बनाएंगे therefore face graph face graph क्या हो जाएग इस तरह से यह अब यह लेगिंग का ग्राफ है तो इस एक्सिस में पर बनाएंगे I और इस डारेक्शन में हो जाएगा क्या VL potential lambda induction coil inductance और यह हो जाएगा pi by 2 क्या है यह लेगिंग तो therefore I is pi by 2 लेगिंग बिठ VL यह आपको ध्यान रखना है बनाएंगे हमकिया phasor graph या phasor diagram तो phasor diagram अभी मैं बताया किस परकार से बनाएंगे यह यह हो गया x-axis यह y-axis potential का जगा तो omega t के साथ में fix है यह है V0 और omega t अब यहाँ पर देखिए हमारे फार्मूला में क्या है omega t minus pi by 2 मतलब अब omega t में pi by 2 क्या होगा minus होगा तो यहाँ पर graph ऐसा बनेगा यह बनेगा यह i-naat होगा और यह हो जाएगा omega t minus pi by 2 मतलब अब टोटल का टोटल कितना है pi by 2 है तो यह कहलाएगा phasor graph किसके लिए induction को है तो यह हमारे 3 single circuit हो गया इस 3 single circuit के base पर ही हम double और triple circuit को बनाते है तो यह fundamental आपको सबसे पहले clear होना चाहिए किसका single circuit का अब हम start करते हैं double circuit clear उसका working जो step है वो थोड़ा अलग है लेकिन इसी के help से बनेगा हूँ double circuit आपको तब तब प्रिप्यार नहीं हो सकेगा जब तक आपने single circuit को अच्छे से प्रिप्यार नहीं की है तो सबसे पहले हैपन पढ़ेंगे CR circuit that means capacitor and register used circuit fourth number circuit is CR circuit देखो circuit कैसे बनेगा capacitor यूज़ करेंगे यह और capacitor के साथ में यूज़ करेंगे अपन क्या resistance CR अब इसको हम alternating current के source से connect कर देंगे यह alternating source है इसको हम लेशकते है V equal to V naught sine omega T the amount of current is I the potential of capacitor is VC and the potential of the register is VR यह लिखनेंगे तो यह हो जाएगा CR circuit C और R हमने यूज़ किया है इसके बाद क्या करना है हमको दोनों का potential लिखना है circuit explain करने के बाद since VC equal to VC equal to क्या हैगा current into its reactance तो VC equal to I into XC and VR equal to I into R यह आपन जानते हैं क्योंकि potential equal to current into resistance यह भी वही है क्योंकि मैं बतावार बता रहा हम आपको resistance है since अब हम यहाँ पर लिखेंगे since I is अभी हमने पढ़ा है since I is pi by 2 leading leading with VC and same face and same face with R there मतलत क्या लिखा मैंने यहाँ पर अभी जो single circuit में आपको पढ़ाया क्या पढ़ाया कि आपने देखा कि current जो होता है वह pi by 2 leading होता है किस से VC से और वह register R के साथ में क्या होता है same face में होता है इस बात को लेके दिहम graph बनाए तो हमारा face graph किस पकार से बनेगा face graph कैसे बनेगा फिर देखिए यह यह हमने इस axis में current लिया और इसी के साथ में V R लेंगे क्योंकि current और V R के होता है same face में होता है और यह होए आएगा VC जो आपने भी graph में पढ़ा इसको V R वो उपर लेगे यह दोनों के भीच में pi by 2 का एंगल होगा अब यह जो resultant है यह है suppose I not तो यहाँ पर यह यह इसको आपन कहेंगे resultant potential V sorry potential होगा resultant potential तो V R और V C V R और V C का resultant potential होता है वो यह होता है और resultant potential current के साथ जो एंगल बनाता है वो यहाँ पर face difference होता है मतलब यहाँ face difference का concern बदा जाता है यहाँ पर हम face difference निकालने के लिए current के face से potential के face को minus नहीं कर दें यह graph के help से अपने को पता है अब इस graph में यह दि हम देखें तो यहाँ पर हम एक perpendicular डाख कर दें तो एक right angle triangle बन जाएगा और यहाँ पर हम pythagoras theorem लगा दें यह v यह है तो यह hypotenious है यह perpendicular है यह base है तो therefore यहाँ पर हो जाएगा यह hypotenious का square v square equal to vr square यह vr square plus vc square यह pythagoras theorem से हो जाएगा that implies आगे इसको solve करें तो v square equal to vr को हम यहाँ से क्या लिए सकते हैं i into r यह हैगा i into r whole square plus यह हैगा i into xc whole square clear then after that common i square will transfer in this side that means therefore v square upon i square is equal to r square plus xc square plus xc square that implies v square upon i square is resistance and resistance of the cr circuit is called impedance इसलिए आपको पूरा fundamental basic आपको पढ़ देवे चलना है भी मैं इस starting को बताया कि हम उसको impedance नहते हैं तो इसको हम क्या लिख सकते हैं z z square equal r square plus अभी हमने single circuit में पढ़ा है xc equal to 1 upon omega c यह हैगा 1 upon omega c whole square that implies the value of z is square root both side that means r square plus 1 upon omega c whole square this is the impedance of c r circuit तो यदि आपको exam में impedance calculate करने के लिए बोलेगा तो यहां ता आप निकालेंगे clear अब इसके बाद हम निकालते हैं fast difference fast difference यहाँ पर fast difference का calculation का method change आएगा here fast difference is calculated by the help of 10 phi 10 phi by the help of graph the value of 10 phi is perpendicular upon base here perpendicular is Vc and the base is Vr that means the 10 phi is equal to Vc upon Vr that implies put up the value of Vc and Vr the value of Vc is I into Xc and the value of Vr is I into R that implies after simplify 10 phi I I are cancelled and the value of Xc is 1 upon omega c and into R यह आपको मिल जाएगा clear आप हमको phi चाहिए तो 10 उधर टासफर कर देंगे तो phi equal to हो जाएगा 10 inverse उधर जाके 10 कहा हो जाएगा 10 inverse 10 inverse 1 upon omega c R this is the final equation for face difference यह face difference का क्या होता है final equation होता है अब यहाँ पर suppose peak value निकालना है आपको peak value of current current of peak value that is V0 V0 equal to I0 equal to V0 upon Z तो क्या करना है यह Z के value कहाँ पर लाके put up कर देना है that means I0 equal to V0 upon root of R square plus 1 upon omega c whole square this is a peak value यह 3 formula यहाँ पर आपको calculate करना है ठीक है यहाँ से लखिए सबसे पहले हम graph बनाएंगे circuit बनाएंगे leading lagging लखिएंगे face graph आपने को तयार होना चाहिए दरवाइस नहीं बनेगा face graph के help से हमने impedance निकाला फिर हमने face difference graph के help से हैं निकाला और यह निकाला हमने peak value of the current यह double circuit है और यहाँ पर जो LR circuit है वो LR circuit completely इसी पर depend होगा completely तो यहाँ पर मैं इसको पूरा erase करने के बजाए मैं आपको एक technique सिखा रहा हूँ कि आप क्या क्या change करोगे तो LR circuit बन जाएगा तो मैं जहाँ जहाँ erase करूँगा और जो जो लिखूँगा उसको आप ध्यान से लेखेंगे अब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ fifth number का circuit जिसको हम क्या रहा हैं L देखो मैं यहाँ पर लिख दिया L nominal change L अब LR circuit है तो यहाँ पर हम क्या लगा देंगे induction को L लगा देंगे मतलब मैं आपको यह सिखाना चाहरा हूँ कि एक circuit यही तयार हो double वाला तो सब उसी तरह बन जाएगा यह L हो गया अब देखिए यहाँ पर VC के जगा क्या लिखेंगे VL तो XC के जगा क्या हो जाएगा XL हो जाएगा अब यहाँ पर लिखा since I is 5Y2 leading leading के जगा क्या हो जाएगा lagging क्योंकि आपको मालूम है कि L के साथ वो lagging होता है तो lagging with VC के जगा में VL यह clear और graph आपका just opposite हो जाएगा मतलब nominal change है graph आपका ऐसा हो जाएगा यह current यह potential VL यह resultant potential V और इसके साथ में same face में VR अब देखिए यह यहाँ पर phi है यहाँ पर perpendicular डार्किया में इस तरह से तो क्या हो जाएगा V square hypotence equal to VR square plus VL यह VC के जगा क्या हो जाएगा VL हो जाएगा और तब यह क्या हो जाएगा XL हो जाएगा आप C को L करते जाएगे यहाँ पर भी क्या हो जाएगा L हो जाएगा और XL का value 1 upon omega C नहीं क्या होता है omega L हो जाता है यह भी क्या हो जाएगा omega L हो जाएगा clear इस तरह से यहाँ पर आप इसको V L लिखेंगे इसको X L लिखेंगे और 1 upon omega C के बजाए के हो जाता है omega L upon R यहाँ पर भी क्या हो जाएगा यह omega L that means मैं इसलिए इस तरह से आपको पढ़ाया कि आप यह समझ लो कि CR circuits तैयार होने के बाद LR circuits तो अपने हाँ तैयार हो जाता है मैंने उसी में correction करके इसको उसके लिए बना लिया आप समझ गया होंगे कि मैंने क्या क्या किया मतलब दोनों same है clear और LCR भी लगभग same है LC circuit में थोड़ा difference है तो देखें circuit कैसे हम पढ़ते हैं पहले तीनों single circuit तैयार करो फिर तीनों double circuit तैयार करो फिर LCR और इस chapter में सबसे important LCR circuit ही है तो अब मैं इसका next six number का circuit आपको पढ़ा देता हूँ LC circuit जो कि बहुत easy है और उसमें एक नया concept आएगा एक बार इसको इरेज ही कर देता हूँ LC circuit इस circuit को हम tank circuit या auxiliary circuit के नाम से भी जानते हैं क्यों ऐसा बोलते हैं मैं आपको last में explain करूँगा LC circuit is also known as tank circuit ये semi conductor जो murder फिजिस पढ़ेंगे इसका use होगा now six number circuit is LC circuit circuit की तरह से बनाएंगे ये L और ये capacitor A alternating current LC its potential is VL its potential is VC amount of current is I and V equal to V0 sin omega T since here VL equal to I into XL first VC equal to I into XC second इसके बाद यहां पर आप जो अभी माथ छिओरी लिखा थो लिख लेंगे since VL is pi by 2 legging with I and VC is pi by 2 leading with L ये छिओरी लिखने के बार हम यहां पर बना लेंगे इसका face graph therefore its face graph किस तरह से बनेगा देखिए ये X axis में अपन लेंगे क्या current अब ये क्या है इसके साथ leading है तो VC होगा और उपर हमेशा क्या होता है VL होता है ये graph बनेगा अब यहां पर problem क्या आता है आप समझ गया होंगे कि अभी तक हमारे circuit में VR यहां होता था हम दोनों का result निकाल लेते थे लेकिन यहां पर एक इस direction में है और दूसरा just opposite direction में है इसका result निकालने के लिए हमको यह पता होना चाहिए कि VL और VC में greater कोन है दोनों का direction just opposite है हमको minus करना पड़ेगा लेकिन greater value condition पता नहीं होने पर हम इस तरह से निकालते है therefore V equal to the difference of VL and VC यह difference का sign है आप ध्यान रखना यह minus नहीं है difference है minus और difference अलग-अलग चीज़े ठीक है VL difference VC that implies V equal VL का value हम यहां से put up कर दे तो क्या हो जाएगा I into XL difference I into XC that implies I को common करके यहां transfer कर दूँ तो V upon I equal to हो जाएगा XL difference XC अब यहां पर देखिए यह V upon I को हम क्या लिख सकते हैं Z Z equal to XL difference XC तो यहां पर जो impedance निकलता है वो impedance क्या होता है induction coil के reactance और capacitor के reactance के difference के equal होता है अब greater value में smaller value को आपको उसमें minus करना होता है लेकिन यहां पर इन general यहां पर जो सबसे important बात यह है वो यह है कि इसमें एक special case होता है जिसको बोलते है resonance resonance बहुत important topic है अभी हम यहां पर इसके basic आपको पढ़ा रहे हैं बाद में इसमें resonance सरकिर अलग से आपको एक separate video में पढ़ाएंगे क्योंकि resonance इस chapter का सबसे important topic है board exam के लिए भी और competitive exam के लिए भी तो यहां पर जो fundamental बताऊंगो उसको आपको अच्छे से समझना है तभी आपको आगे के topic समझ में आएगा तो resonance एक special case है इसमें क्या होता है यह जो XL है वह XC के equal हो जाता है that means the reactance if the reactance of induction coil is equal to the reactance of the capacitor then its condition is resonance condition that means इसका जो potential है coil का और capacitor का जो potential है suppose दोनों equal हो जाएं तो वो resonance का condition कहलाता है अभी equal नहीं है इसलिए हम difference निकाल रहा है लेकिन suppose equal हो जाएं तो resonance condition होगा और इस resonance frequency को हम calculate करें तो omega L equal to इसको लिख सकते omega L equal to 1 upon omega C that implies omega विधा टांसफर कर दीजिए omega L equal to होजाएगा 1 upon L into C that implies omega equal to 1 upon root of L C that implies यह क्या है angular velocity है यदि angular velocity को frequency के फाम में हम change करें तो omega equal to होता है 2 pi new तो 2 pi new equal to होजाएगा 1 upon root of L C और आगे हम 2 pi विधा टांसफर कर दें तो therefore new equal to 1 upon 2 pi root of L C यह बहुत ज़्यादा important formula है इसको बला जाता है resonance frequency this is called resonance formula of resonance frequency यह resonance frequency है यह formula आपको अच्छे सलर्न करना इसका आगे बहुत ज़्यादा use होगा तो यह LC circuit है और इस circuit का सबसे बड़ा importance ही है कि यह resonance condition create करता है clear तो यह हमारे हो गए 6 single or 3 single or 3 double circuit अब LCR circuit जो होता है वो सबका conclusion होता है सबका conclusion होता है मतलब सब circuit आपको यही तयार है यही पूरे 6 circuit आपको तयार है तभी आप क्या है LCR circuit को समझाभें otherwise नहीं तो अब मैं जितना पढ़ाया उसको LCR circuit में apply कर रहा हूँ अब ध्यान समझना इसी में correction करके मैं आपको उसको समझा रहा हूँ और सबसे important circuit है 7th number circuit very important सबको यूज होगा LCR अब यहाँ कर लिद देंगे LCR clear LCR circuit अब इसमें हम क्या करेंगे resistance भी इसमें connect कर देंगे ये resistance connect कर दिया R इसका potential होगा PR देखें कैसे extend होते जा रहा है न उसको बाच कर इसलिए मैं जानबूँ इसमें correction कर रहा हूँ नहीं तो अलग से लिखता तो मैं बना दिया LCR अब यहाँ पर L के लिखा हूँ C के लिखा हूँ तो R के लिखा हूँ VR इक्वल्ट है आएगा I into R relation number 3 अब इस graph में VL और VC को हमने जगा दिया है तो अब R को भी जगा देंगे तो R का position कहा है यहाँ होगा क्यों क्योंकि current के सामबग साथ वो तो थोड़ा अलग दंग से लिखता हूँ अब यहाँ पर यह resonance frequency सेम रहेगा इसमें भी resonance frequency होगा और सेम होगा इसको बार-बार prepare करने के ज़वरत नहीं है अब इस graph का आप ध्यान से समझो देखो graph में ही थोड़ ध्यान देना यह VL है यह VC है यह VR है यहाँ पर तीन चीज़ है इस point पर तो सबसे पहले हम वहाँ पर VL और VC का resultant निकलेंगे तो यहाँ पर हम consider कर लेंगे कि if VL is greater than VC यह हमने माना है अब आप सचोगे कि सर आपने VC को VL से greater क्यों नहीं माना मान सकते हैं आप वैसी मान के बना ले ला सब formula सेम आएगा मतलब दोनों में से किसी एक को greater अपने को suppose करना है अब VL और VC में VL को greater suppose कर लिया तो VL और VC का जो resultant होगा resultant आप VL and VC is VL minus VC क्योंकि बड़ा कोन है VL है तो resultant का direction उपर हो जाएगा क्योंकि वो जाता है clear यदि में VC को greater suppose करता तो resultant की था लेता नीचे लेता graph उल्टा बनता उपर बन उसका बैया नीजे बनता और यह है resultant potential resultant potential of the VL minus VC and VR आप ध्यान रखना किसका resultant है वो VL minus VC और VR का सबसे पहले VL और VC का resultant निकाला यहां से आप perpendicular कर दो और यह क्या है यहां पर 5 अब यहां पर हम पाइथागोरा स्थेयोरम लगाते हैं तो by पाइथागोरा स्थेयोरम V square equal this and this मतलब VL minus VC whole square plus VR whole square आगे इसको हम simplify करेंगे that implies V square equal to VL का value अपने को पता है क्या होता है I into XL minus I into XC whole square plus I into R whole square that implies I square common करो V square upon I square equal XL को लिक सकते है अपन omega L minus X को लिक सकते है 1 upon omega C whole square plus R square now V square upon I square is Z square impedance किसा बता चुका मैं आपको impedance हैगा Z square equal to यह हो गया omega L minus 1 upon omega C whole square plus R square that implies Z equal square उतलेंगे दोनों साइट का that equally होएगा omega L minus C whole square plus R square this is the formula of this is the formula of impedance this is the formula of impedance यह impedance हो जाएगा अब हम निकालेंगे क्या face difference यह formula बैसी है सब जैसे भी निकालेंगे region है क्यों से face difference किसे निकालेंगे 10 phi से 10 phi perpendicular क्या है यहाँ पर यह है VL minus VC VL minus VC upon VR that implies 10 phi equal to VL is I into XL minus I into XC upon I into R I common होके cancel हो जाएगा say हो जाएगा 10 phi equal यहाँ पर बच्चेगा XL जिसको हम लिख सकते हैं क्या omega L minus 1 upon omega C upon R clear that implies यदि हम इसको phi के लिखना चाहे तो phi equal to क्या हो जाएगा यह यह हो जाएगा 10 inverse omega L minus 1 upon omega C upon R यह है phi का value clear इस पकार से यह face difference निकल जाएगा और सपोस अपने को peak value निकलना है peak value आप current तो क्या हो जाएगा I naught equal to V naught upon Z यह जो Z कभी लिखा उसको लाक यहाँ put up पर देना यह फार्मॉला निकल जाएगा और फिर आपको निकालना इसमें regional frequency तो regional frequency अभी जो निकालना वैसे ही निकलेगा same to same वैसे ही निकलेगा इसको कपी कर ले न तो exam में कभी भी LCR सरकी पूछता है तो point part में पूछता है कि आपको क्या निकालना है suppose आपको impedance निकालने बोला तो यहाँ break कर दोगे अपना calculation suppose आपको यह निकालने बोला तो यह निकालोगे pig will मतलब बोलेगा इस तरह से question आता है explain series या resonance circuit in following heads calculate this this and this तो वो आप निकालते जाओगे जो mark के weightage के हिसाब से body exam में आता है और रहा सवाल complete exam का तो हर point इसका important है सबसे important इसका graph है आपको graph अच्छे समझना है ये फार्मूले learn करना है अधरवाइस एक फिलिमेर कल आप से नहीं बनेगा तो ये seven circuit मैंने आपको बताया और आपको बार-बार ये बात याद दिला रहा हूँ कि ये पूरा seven circuit बहुत ऐसे स्तयार कीजिए तभी आपको इस chapter का next topic next video आपको समझ में आएगा जहां हम resonance और आगे पढ़ेंगे LCR बहुत important मतलब ये alternating करें बहुत important chapter है और बड़ा chapter है तो आप उसको मेह थ्रा मेहनत करके पढ़ें ओके थैंक्यू